गर्मियों के लिए बेस्ट दूध फेशियल। लोग पार्लर जाकर तरह तरह के फेशियल करवाते हैं। चेहरे की चमक को बनाए रखने के लिए फेशियल बेहद कारगर उपाय है, लेकिन कई बार ये फेशियल बहुत महंगा पड़ता है जो सभी की पहुंच में नहीं होता। ऐसे में आप घर पर दूध से अपने चेहरे का फेशियल कर सकते हैं। इससे आप अपने चेहरे के दाग धब्बे, झुर्रियाँ जैसी अनेकों समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। दूध से फेशियल करने के चार तरीके हैं। पहला, क्लींजिंग। तो सबसे पहले क्लींजिंग करें। एक कटोरी में कच्चा दूध लेकर इसे अपने चेहरे पर लगाएं और हल्के हाथों से मसाज करें। मसाज करने के बाद कुछ देर के लिए इसे चेहरे पर ही छोड़ दें। जब ये आपके चेहरे पर अच्छी तरह से सूख जाए तब पानी से चेहरे को साफ कर लें। आप चाहे तो थोड़ा सा इसमें आलू का कच्चा रस डाल दें। दो, स्क्रबिंग। कच्चे दूध कच्चे दूध में कॉफ़ी पाउडर मिलाकर स्क्रब बनाएं। अब इस स्क्रब को अपनी स्किन पर लगाकर हल्के हाथों से पाँच मिनट के लिए मसाज करें। फिर स्क्रब करने के बाद कुछ देर के लिए इसे चेहरे पर लगाकर छोड़ दें और बाद में पानी से त्वचा को साफ कर लें। स्क्रबिंग करने से चेहरे की स्किन पर मौजूद डेड सेल्स अच्छी तरह से निकल जाती है। इससे आपकी त्वचा चमकदार बनती है। नंबर तीन, थर्ड पॉइंट है मसाज। इसके लिए आप एक कटोरी में कच्चा दूध और शहद मिलाकर एक पेस्ट बनाकर उसको अपने चेहरे पर लगाएं और करीब 20 मिनट तक हल्के हल्के हाथों से मसाज करते रहें। उसे 10 मिनट के लिए फिर चेहरे पर ही लगा छोड़ दें। तो 20 मिनट के लिए हल्के हाथों से मसाज कर लें और उसके बाद 10 मिनट के लिए चेहरे पर छोड़ दें। इसके बाद पानी से अपने चेहरे को धो लें। मसाज आपके चेहरे की टोन सही करने और चेहरे को मॉइस्चराइज करने में काफ़ी मदद कर, करता है। चेहरे की स्किन का मसाज करने से ब्लड सर्कुलेशन ठीक होता है। नंबर चार, फेस पैक। एक कटोरी में एक बड़ा चम्मच कच्चा दूध लें और फिर मैश किया हुआ पपीते को मिलाकर एक पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट को चेहरे पर लगाएं और इसे 10 से 15 मिनट के लिए चेहरे पर ही लगा छोड़ दें। इसके बाद अपने चेहरे को पानी से अच्छी तरह से साफ कर लें। फेस पैक चेहरे पर लगाना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। अगर आप फेशियल नहीं करते हैं तो हफ्ते में एक या दो बार पैक ज़रूर लगाएं और चेहरे की मसाज ज़रूर करें। हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद।